नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेंद्र दत्त और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV. दोस्तों, हरियाणा में विधानसभा का सत्र चल रहा था। इस समय जो सत्र चल रहा था आज उसका आखिरी दिन था। इन तीन या चार दिनों में जो विपक्षी पार्टियां थी, विपक्षी पार्टियों ने जो सत्तारूढ़ पार्टी है उस पर कई तरह के सवाल उठाए, जहां जो सत्तारूढ़ पार्टी है उसने कई तरह के जो लोगों को आश्वासन दिए या यूं कहे कि कई तरह की घोषणाएं की लोगों के लिए, वहीं जो विपक्षी पार्टी है वो सत्तारूढ़ पार्टी पर कहीं ना कहीं बहुत सारे सवाल उठाती नजर आई। लेकिन इसी बीच एक भारतीय जनता पार्टी के सत्तारूढ़ पार्टी के एक विधायक हैं जो अपने बड़बोलेपन के लिए बहुत माने जाते हैं। पिछले दिनों भी उन्होंने कुछ ऐसे बयान दिए थे जिसमें कहीं ना कहीं सारी की सारी भारतीय जनता पार्टी घिरती हुई नजर आई थी। इस बार भी उन्होंने विधानसभा में कुछ ऐसे बड़बोले बोल बोले हैं। मैं बात करता हूं राम कुमार गौतम की, जो सफीदों से विधायक हैं। उन्होंने अपनी ही सरकार पर कई तरह के सवाल उठाए। इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ हैं सतीश मेहरा जी। आइए उनसे चर्चा करते हैं। मेहरा साहब, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
धन्यवाद, नमस्कार।
मेहरा साहब, आप राजनीति के बहुत अच्छे जानकार हैं। विधानसभा सत्र चल रहा है, एक दिन बढ़ाया गया, चार दिन का सत्र हो गया और आज आखिरी दिन था। भारतीय जनता के जनता पार्टी के जो एक विधायक हैं राम कुमार गौतम, सफीदों से विधायक हैं, बड़बोलेपन के लिए बड़े मशहूर हैं वो। तो उन्होंने पिछले दिनों कहा था कि मैं जो हूं पूरी तरह से उस इस चीज के लिए सारी जो जीत हुई है भारतीय जनता पार्टी की हरियाणा में वो मेरी वजह से हुई है, उसके लिए मैं ही सब कुछ हूं, सर्वे सर्वा हूं। और अभी उन्होंने अपनी ही सरकार पर कई तरह के सवाल उठाए, जिसमें उन्होंने भ्रष्टाचार की बात की, जिसमें उन्होंने लॉ एंड ऑर्डर की बात की, इस तरह के कई सारे सवाल उठाए। क्या लगता है आपको इस बारे में कि इस तरह से अपनी ही सरकार को घेरना कहां तक जायज है?
हरियाणा सरकार का जो शीतकालीन सत्र था, जो पहले तीन दिन का रखा गया था, तेरह और चौदह और अठारह तारीख का निश्चित किया किया गया था। और अभी हरियाणा सरकार ने जो एक दिन का और बढ़ाया जो आज तक आज संपन्न हुआ है।
जी।
और उस विधानसभा सत्र के दौरान कई प्रकार के निर्णय, कई प्रकार के विधेयक पारित किए गए और जो जनता से जुड़े हुए मुद्दे थे उनको कहीं ना कहीं उन विधेयकों के जरिए उनको मान्यता दी गई। एक जिस प्रकार से जो हरियाणा रोजगार कौशल निगम के तहत जो कर्मचारी एक लाख बीस हजार कर्मचारी लगे हैं, उनको पक्का करने का जो मामला था वो कहीं ना कहीं विधेयक के अंतर्गत किया गया, विधेयक लाया गया उसके लिए। अब एक विधेयक के तहत वो कहा गया है कि सरकार ने इस के वो अट्ठावन साल तक किसी को तरह का उनको जो कर्मचारी जो वो लगे हुए हैं वो उनको हटाया नहीं जाएगा, हटाया नहीं जाएगा।
हटाया नहीं जाएगा। जी।
हालांकि उनको पक्का करने की सरकार ने किसी भी तरह का आश्वासन या बात नहीं की।
जैसा कि पिछली सरकार ने जो 2014 में से पहले 2009 में भूपेंद्र सिंह हुड्डा की कांग्रेस के नेतृत्व में कांग्रेस की सरकार थी, उन्होंने भी पार्ट वन, पार्ट टू और ठेकेदारी सिस्टम के तहत कर्मचारी लगाए थे, लेकिन लास्ट में उन्होंने जाते जाते पाँच साल के बाद जो जिनका तीन साल का कार्यकाल पूरा हो गया था, उन कर्मचारियों को पक्का कर दिया था। इसमें तीस पैंतीस हजार कर्मचारियों को लाभ मिला था। और इसी प्रकार से अब भी इन कर्मचारियों को कहीं ना कहीं आशा थी सरकार से, चुनाव से पहले भी ये मांग करते रहे कि हमें पक्का किया जाए, लेकिन सरकार ने पक्का तो नहीं किया। हालांकि उनको उनकी जो अट्ठावन साल तक की एक कर्मचारी की जो एक सेवानिवृत्ति सेवानिवृत्ति की आयु होती है अट्ठावन साल तक, उनको किसी प्रकार से हटाया नहीं जाएगा।
सिक्योरिटी नौकरी में कहने की सिक्योरिटी आ गई।
ये बेनिफिट सरकार ने कर्मचारियों को दिया है। और जो भी जो पचास हजार तक की तनख्वाह पाने वाले, और मुझे लगता है आज जो बिल आया है उसमें मुझे लगता है जो लेक्चरर प्रवक्ता जो कॉलेजों में लगे हैं उनका उनके लिए भी ये फैसला लिया गया है कि उनको भी जो साठ साल की अट्ठावन साल की उम्र तक किसी प्रकार से उनको नौकरी से नहीं निकाला जाएगा।
नहीं, नहीं,
इससे मुझे लगता है एक लाख बीस हजार से भी ज़्यादा कर्मचारियों को लाभ हुआ है। वहीं आपने जिस प्रकार से अपने राम कुमार गौतम की बात की, जो जो सफीदों से एक भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, और उन्होंने अपने एक उसी के तहत जो जो पहचान उनकी रही है, अपनी सरकार के खिलाफ भी वो बोलते रहते हैं। और पहले भी चाहे जननायक जनता पार्टी में वो रहे हों, जो पिछला सरकार का कार्यकाल था उसमें वो विधायक थे नारनौंद से, और अपने ही पार्टी के जो अध्यक्ष थे दुष्यंत चौटाला, उनके खिलाफ वो बोलते रहे हैं, मुखर होते रहे हैं हर बात पर, किसी न किसी तरह, चाहे मंत्रालय बांटने की बात हो, चाहे और किसी तरह की जो योजनाओं की कार्यों की बात हो, उन पे उनके विपक्ष में बोलते रहे वो।
हम्म।
तो आज भी उन्होंने इसी उसी रवैये को अपनी सरकार के खिलाफ उन्होंने जारी रखा और बड़े संगीन उन्होंने एक आरोप, में तो आरोप कह सकता हूं कि आरोप भी लगाए लगाए और सरकार को आईना भी दिखाया है।
जी।
और उनके द्वारा जो जो आरोप लगाए गए हैं या उनके द्वारा जो प्रश्न उठाए गए हैं, उन पर सरकार ने निश्चित रूप से ध्यान देना चाहिए। और ये बहुत ही गंभीर जो बातें राम कुमार गौतम ने कही हैं, उन्होंने कानून व्यवस्था के, के बारे में बात की है कि कानून व्यवस्था में सुधार की जरूरत है। इसका मतलब कानून व्यवस्था की हालत चरमरा रही है हरियाणा में, और जो बहुत ही एक चिंता का विषय है, क्योंकि अगर कानून व्यवस्था खराब होगी तो निश्चित रूप से कोई भी स्टेट डेवलप नहीं कर अपने आप को डेवलपमेंट आगे डेवलप नहीं कर पाएगा।
ठीक नहीं है, जी बिल्कुल। डेवलपमेंट के लिए सबसे बेसिक चीज है कानून और व्यवस्था।
और किसी तरह का जो योजनाएं हैं वो सरकार की जो कार्यक्रम है वो कहीं न कहीं किसी प्रकार के लागू करने में उनको एक कठिनाई का सामना करना पड़ेगा।
और जो बाहर से इन्वेस्टमेंट की हम बात करते हैं, जो पूंजी निवेश की बात करते हैं, जिस भी प्रदेश की में अर्थव्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर सही होगा तो मुझे लगता है पूंजी निवेश भी होगा।
बिल्कुल।
अगर लॉ एंड ऑर्डर ही जिस प्रदेश का खराब होगा तो मुझे लगता है पूंजी बाहर से जो निवेशक इन्वेस्टर निवेशक है वो वो क्यों आएँगे?
हाँ, बाहर से जो इन्वेस्टर इन्वेस्टर हैं वो नहीं आएँगे। जी बिल्कुल, बिल्कुल ठीक है।
ये ये पूरे प्रदेश की के विकास के लिए बहुत चिंता का विषय है। और इसके साथ साथ उन्होंने प्राइवेट कॉलेजों में जो का मुद्दा उठाया कि प्राइवेट कॉलेजों में चार महीने के लिए निकाल दिया जाता है, जो उनके लेक्चरर जो कर्मचारी होते हैं और आठ महीने उनको तनख्वाह दी जाती है, आठ महीने उनसे काम लिया जाता है। इसलिए इस इस तरह से जो कर्मचारी हैं, प्राइवेट कॉलेजेस में जो कर्मचारी लगे हुए हैं, उनको कहीं न कहीं उनके उसमें सरकार ने संज्ञान लेना चाहिए और प्राइवेट जो संस्थाएँ हैं, जो कॉलेज या इंस्टीट्यूट चला रही हैं, उनको कहीं न कहीं निर्देश करना चाहिए कि जो कर्मचारी हैं और लेक्चरर हैं, प्रवक्ता हैं, उनको कहीं न कहीं पूरे साल भर उनसे काम लिया जाए और उनका कहीं न कहीं लाभ हो।
जी।
तो इस प्रकार से एक और जो मेन मुद्दा है, दवाइयों और खाद्य पदार्थों में मिलावट का बहुत बहुत एक गंभीर मुद्दा उन्होंने टच किया, उठाया विधानसभा में कि दवाइयों में भी कहीं न कहीं मिलावट है और खाद्य पदार्थों में भी है।
जी।
ये सीधा सीधा जनता के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ है।
जी।
पिछले दिनों एक रिपोर्ट आई थी, कैग की रिपोर्ट आई थी, उसमें कहा गया था कि जो दवाइयाँ खरीदी गई हैं स्वास्थ्य विभाग ने, गुजरात की जो एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है और वो जो कंपनी है वो ब्लैक लिस्ट हो चुकी है, ब्लैक लिस्टेड कंपनी से और ब्लैक लिस्टेड दवाइयाँ खरीदी गई हैं। जैसा कि जो ब्लैक लिस्टेड कंपनियों से दवाई मंगवाई गई है, इसके साथ साथ उन्होंने ये भी उठाया, मुद्दा उठाया कि NRHM national rural health mission के तहत जो एम्बुलेंसेज जो चलाई जा रही हैं डिपार्टमेंट द्वारा और उनकी टाइमिंग में जो फ़र्क मिला है और टाइमिंग के के अंतर होने की वजह से जो तेल का कंज्यूम कंज्यूम जो उन्होंने उन्होंने किया है, पेट्रोल डीजल की जो घपला किया है, सीधा घोटाला सामने आया है और कहीं न कहीं करोड़ों रुपए की चपत सरकार को लगी है।
उसमें घोटाला हुआ कहने पे।
ये ये मुद्दा भी उन्होंने जो सफीदों से विधायक हैं जो अपनी भारतीय जनता पार्टी के ही, उन्होंने सरकार के सामने रखा और कहीं ना कहीं उस घोटाले को उजागर करने की उन्होंने एक हिम्मत भी दिखाई है, मैं ये कह सकता हूँ।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, अपनी ही सरकार के खिलाफ बोलना बहुत बड़ी बात होती है।
और सरकार को अपनी अपनी सरकार के खिलाफ उन्होंने ये मुद्दे उठाए हैं, ये बहुत चिंता का विषय है और सरकार के लिए चुनौती भी है।
जी।
और इसके साथ साथ उन्होंने नगर परिषद और नगर पालिकाओं में भ्रष्टाचार का मामला उठाया है कि भ्रष्टाचार लगातार इन जो भी कार्यालय के, इनके नगर पालिका और नगर परिषद के जो कार्यालय हैं लगातार बढ़ता जा रहा है। और कहीं ना कहीं सरकार की जवाबदेही होनी चाहिए इस इस मामले में, अधिकारियों की जवाबदेही होनी चाहिए। ये सरकार के लिए बहुत ही एक, मैं कहता हूँ, एक चुनौती है, क्योंकि पिछले दस साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार हरियाणा राज्य में है और दस साल के बाद भी अगर कोई सत्ता पक्ष का विधायक इस तरह के मुद्दे जो सरकार के सामने विधानसभा में लेकर आता है तो ये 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 सरकार के लिए बहुत ही एक एक मैं कह सकता हूँ कि बहुत ही चिंतनीय स्थिति है।
हाँ बिल्कुल। चिंत बिल्कुल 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 सोचने वाली बात हो सकती है ये।
इस पे इस पे बहुत बहुत गहराई से और बहुत गंभीरता से सरकार ने इस पे संज्ञान लेना है।
जी दस साल का कार्यकाल एक बहुत बड़ा कार्यकाल होता है और दस साल के कार्यकाल के बाद भी अगर हाँ जी
विचार तीसरी बार सरकार, तीसरी बार सरकार ये सत्ता में आई है भारतीय जनता पार्टी की और ये सारे मुद्दे ही जो उन्हीं के
हाँ। देखिए विपक्ष जो है वो हमेशा आरोप लगाता रहा है, जब अपनी ही पार्टी का विधायक बात करता है तो डेफिनेटली उस बात में कहीं ना कहीं कुछ यथार्थ होता है, कुछ सच होता है और वो मुद्दे उठाने के पीछे एक बड़ा कारण होता है। और दस साल सरकार ने अगर रही है और दस साल के बाद भी ये मुद्दे हावी हैं तो वाकई चिंता की बात है।
राम कुमार गौतम की एक बड़बोलापन तो उनमें है, लेकिन एक खास बात भी है कि सरकार को, चाहे किसी की सरकार रही हो, उसको आईना भी दिखाते हैं। तो प्रदेश में जो रियल जो पोजीशन प्रदेश के लोगों की क्या है उसके बारे में सरकार को सचेत करते रहे और ऐसा ही काम अभी उन्होंने इस विधानसभा सत्र में किया। और मुझे लगता है सरकार को जाग जाना चाहिए और जो जो इतने भी मुद्दे पंडित राम कुमार गौतम ने उठाए हैं, इन पे गंभीरता से सोचकर इन पे आगे बढ़कर काम करना होगा। निश्चित रूप से हम भी ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं कानून व्यवस्था की
मैं मैं तो इसको राम कुमार जी का एक मैं यूं कहूंगा कि राजनीति में एक अच्छा कदम है जो कि बहुत कम राजनीतिज्ञ ऐसा कर पाते हैं।
कानून व्यवस्था की स्थिति जो बेहद मुझे लगता है नाजुक बनी हुई है।
जी।
सरकार का इस इस ओर ध्यान कम है मुझे लगता है और निश्चित रूप से कह सकते हैं कि अगर कानून व्यवस्था ही ठीक नहीं होगी तो पूंजी निवेश कहाँ से आएगा, जो सर, जो प्रदेश की डेवलपमेंट कहाँ से होगी। तो इस पे सरकार ने कहीं ना कहीं देखना चाहिए और ये एक आईना सरकार को दिखाया। अगले पाँच साल मुख्यमंत्री ने अपने टीम के साथ काम करना है और इस पर अगर शुरू से ही अगर काम किया जाएगा तो मुझे लगता है स्थिति बेहतर हो सकती है।
बिल्कुल।
और उन्होंने मुख्यमंत्री की ये कहते हुए तारीफ भी की, अगर इन मुद्दों पर काम कर लिया जाएगा तो लोग आपको याद रखेंगे। और देखते हैं मुख्यमंत्री आगे इस बात पे इन जो राम कुमार गौतम जी ने जो मुद्दे उठाए हैं उन पे कितना काम कर पाएंगे।
जी मेरा साहब विधानसभा सत्र था, तीन दिन की जगह चार दिन हो गया और ये चार दिन सत्र हुआ, कहीं ना कहीं कुछ चीजें ऐसी रह गई थी जो चौथे दिन सत्र को आगे बढ़ाना पड़ा। तो क्या क्या ऐसा रहा इस बार खास इस विधानसभा सत्र में? मैं चाहता हूं मेरे हमारे जो दर्शक हैं जो लाइव विधानसभा सत्र को नहीं देख पाए या इन पिछले दिनों में खबरों को प्रॉपर नहीं देख पाए, तो मैं चाहता हूं एक बार उनको पता लगे कि क्या क्या इस सरकार द्वारा किया गया इस विधानसभा सत्र के दौरान।
देखिए, एक तो हम विधेयकों की बात करते हैं तो विधेयक कल जो जो तीसरे दिन जो विधानसभा का सत्र रहा था उसमें छह विधेयक पारित किए गए और जो आज विधानसभा का सत्र हुआ उसमें पांच विधेयक पारित किए गए। और उन विधेयकों में एक तो ये जो हम बात कर रहे हैं जो कॉलेज लेवल के जो प्रवक्ता हैं उनकी जो पचास हजार से उनकी सैलरी ज़्यादा है, उनकी से उनकी उनको भी कहीं ना कहीं इसमें लिया गया कि अट्ठावन साल तक उनको कहीं ना कहीं आ, उनकी सरकार जॉब की जो गारंटी दी है, जो उनकी जो सुरक्षा की का एक अधिनियम लाए लाए हैं कि अभी अट्ठावन साल तक इनको किसी प्रकार से हटाया नहीं जाएगा। और इसके साथ साथ नागरिक सुरक्षा संहिता एक विधेयक था जो पहले सरकार ने लेके आई थी और केंद्र सरकार को भेजा था। वो केंद्र सरकार ने दोबारा विचार करने पर केंद्र सरकार द्वारा वापस भेज दिया गया था। लेकिन अब अब आज जो केंद्र सरकार से एक सलाह के रूप में दोबारा पे इस विधायक विधेयक को प्रस्तुत करने की बात की सलाह दी थी तो आज वो विधेयक भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता का विधेयक जो आज पारित किया गया।
जी।
इसके इसके साथ साथ हमने जो कॉलेज के लेक्चरर प्रवक्ताओं की बात की, हरियाणा विस्तार अतिथि प्राध्यापक
प्राध्यापक।
अधिवेशन क्या नाम विधेयक को आज पारित किया गया। ये वही विधेयक है जो हम बात कर चुके हैं कि जो कॉलेज के जो लेक्चरर हैं पचास हजार से अधिक तनख्वाह जो लेते हैं और वो हरियाणा ये रोजगार कल्याण निगम के तहत वो लगे हुए हैं और वो उनको भी जैसे एक लाख बीस हजार कर्मचारियों का कल घोषणा की थी मुख्यमंत्री ने, उनको पक्का किया जाएगा।
पक्का किया गया।
हाँ, पक्का मीन्स अट्ठावन साल तक उनको हटाया नहीं जाएगा। इसी प्रकार से इन्हीं प्राध्यापकों को और अतिथि जो प्राध्यापक हैं एक्सटेंशन पे जो लगे हुए थे उनको भी अट्ठावन साल तक हटाया नहीं जाएगा।
जी।
इसके साथ साथ हरियाणा तकनीकी शिक्षा अतिथि संकाय, तकनीकी शिक्षा विभाग में भी इस तरह के जो कर्मचारी और ये फैकल्टी लगी हुई थी उनको भी अट्ठावन साल तक न हटाने की एक विधेयक ये पारित किया गया है। इस प्रकार से आज मैं कह सकता हूँ कि पांच, मुझे लगता है पांच विधेयक पारित किए गए हैं। और कल जो विधेयक पारित किए गए थे, छह विधेयक पारित किए गए थे, उनमें हरियाणा पंचायती राज विधेयक, हरियाणा ग्राम श्यामलात भूमि संशोधन विधेयक दो हज़ार चौबीस, हरियाणा नगर पालिका विधेयक दो हज़ार चौबीस, हरियाणा नगर निगम संशोधन विधेयक दो हज़ार चौबीस, हरियाणा नगरीय क्षेत्र विकास विनियम विधेयक दो हज़ार चौबीस, हरियाणा सिख गुरुद्वारा संशोधन विधेयक दो हज़ार चौबीस, ये हरियाणा संविदात्मक कर्मचारी सेवा की सुनिश्चितता विधेयक 2024 ये विधेयक पास किए गए थे।
हम्म। जी।
इनमें जैसे हम बात करते हैं हरियाणा ग्राम शामलात भूमि की। शामलात भूमि पर सरकार ने एक निर्णय लिया है, विधेयक लाई है और पारित हुआ है कि जिस भी व्यक्ति का 20 साल से, पिछले 20 साल से शामलात भूमि पर कब्जा होगा, उसको एक मालिकाना हक उनको दिया जाएगा।
बीस साल से। जी। बिल्कुल।
और इस प्रकार से पंचायती राज विधेयक की बात हम करते हैं। पंचायती राज विधेयक और स्थानीय निकाय जो नगर पालिका संशोधन विधेयक है, इनके तहत जो बीसीबी को आरक्षित, आरक्षण इसमें दिया गया है।
बीसीबी।
हाँ, सरपंच और पंचायत के जो मेंबर हैं उनमें बीसीबी के सदस्यों को आरक्षण दिया गया। इसी तरह से नगर परिषद और नगर पालिकाओं में भी आरक्षण दिए बीसीबी कैटेगरी को दिया गया। हालांकि बीसीबी ए को मुझे लगता है पहले दे दिया था, अगर अब बीसीबी को भी इन में आरक्षण का जो है लाभ ले पाएंगे।
हम्म।
इस प्रकार से मुझे लगता है छः, पाँच और ग्यारह जो विधेयक पिछले दो दिन में पारित किए हैं, ये कहीं ना कहीं जनता के लिए लाभदायक भी होंगे और जनता को कहीं ना कहीं ये मांग भी थी इनकी और ये सरकार ने आज इनको किया है। और मुझे लगता है बड़ी सरकार के सामने चुनौतियां भी आई हैं इस जो शीतकालीन सत्र है, क्योंकि सरकार अभी अभी जुमा जुमा एक महीना लगभग लग एक महीना बने हुए हैं सरकार बनी को, और एक महीना तो मुझे लगता है एक महीना नहीं छः महीने भी सरकार का एक हनीमून पीरियड उसको कहा जा सकता है।
एक महीना ही जी बिल्कुल। हम्म।
आ, लेकिन इस सरकार के लिए ये है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार पहले भी थी दस साल, और इस ये भी तीसरी बार भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, तो हनीमून पीरियड तो मुझे लगता है इनका हो चु हो चुका है।
जी वो हाँ जी बिल्कुल।
और अब तो कहीं ना कहीं काम करने की इनकी वो लोग अपेक्षा, लोगों की अपेक्षाएं, लोगों की अपेक्षा,
वो तो देखा जाए तो दस साल पहले ही निकल गया, क्योंकि ये सरकार नई सरकार नहीं है, दस बारह साल दस साल पुरानी सरकार है ये।
लोगों की अपेक्षाएं हैं काम करके भी बहुत शीघ्र ही काम करके दिखाएं, आ, क्योंकि जो नई सरकार किसी राज्य में बढ़ती है और वो सरकार का मुख्यमंत्री आ, अगर सरकार बदलती है तो दो साल तक अपनी जो भाषण है और प्रेस जो कॉन्फ्रेंस है उनमें यही कहता है, प्रेस के लोग और जो लोग पूछते हैं कि ये काम कब किया जाएगा, तो वो लोग यही कहते हैं कि अभी तो पिछली सरकार के गड्ढे भर रहे हैं।
जी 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 जी।
लेकिन इस सरकार के साथ ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ये सरकार दस साल से राज्य में काम कर रही है, इसलिए लोगों को इस सरकार से और अधिक अपेक्षाएं हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अपेक्षा है।
और देखते हैं आने वाला समय कैसा रहेगा, इन जनता की अपेक्षाओं पर किस प्रकार से खरी उतर पाएगी।
देखिए, विधानसभा सत्र की बात होती है मेरा सब जब भी, तो विधानसभा सत्र में पक्ष और विपक्ष दो पहलू होते हैं, और जो जब पक्ष की बात करते हैं, सत्तारूढ़ पार्टी की बात करते हैं, वो कोई ना कोई अगर ऐलान करता है या किसी भी मुद्दे पे बात करता है तो कहीं ना कहीं विपक्ष जो होता है उसको घेरता हुआ नजर आता है। तो इस बार का जो विधानसभा सत्र है उसमें जो नायब सिंह सैनी सरकार है, ये कंफर्ट जोन में रही है या घिरती हुई नजर आई है?
नहीं, शुरू के जो दो दिन थे, उन दो दिनों में विपक्ष के जो विधायकों को मौका मिला पहले दिन की बात करते हैं, तेरह तारीख को जो एक सरकार ने रोड मैप जो है ना, विकास का, प्रदेश के विकास का पेश किया और वो माननीय गवर्नर साहब ने किया और उस रोड मैप पे का जो अभिभाषण था उस पर चर्चा हुई।
गवर्नर साहब ने किया। जी।
उस चर्चा में जो कांग्रेस के विधायक थे और विपक्ष के विधायक थे सभी पार्टियों के, चाहे एनएलडी की बात करें, चाहे मुझे एनएलडी ही है एक दो विधायक उनके, बाकी कांग्रेस के विधायक हैं। तो उन विधायकों ने सरकार को खूब जमकर खींचा और विभिन्न मुद्दों पर सरकार की खिंचाई की और क्योंकि उनका बढ़ता भी था, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की पहले दस साल सरकार रही है और बहुत सी समस्याएँ लोगों के सामने थी, जनता की समझ से जुड़ी हुई समस्याएँ उन्होंने उठाई, चाहे एजुकेशन की बात हो, चाहे आरक्षण में वर्गीकरण की बात हो और चाहे देश के, प्रदेश के डेवलपमेंट की बात हो।
जी। जी। जी।
इसके साथ साथ सरकार को विपक्षी विभाग विधायकों ने डीएपी खाद के मामले में घेरा। जो आजकल किसानों को दिक्कत आ रही है डीएपी मिलने की, क्योंकि फसल की बिजाई का समय है और डीएपी की बहुत ज़रूरत रहती है, खासकर गेहूँ
हाँ। और पिछले कई दिनों से बहुत मुद्दा ये डीएपी का भी उछल रहा है। जी।
खासकर गेहूँ की बिजाई के समय बहुत ज़रूरत किसानों को रहती है, और क्योंकि डीएपी के बगैर जो अगर डीएपी का यूज़ नहीं करेंगे तो उनकी कहीं इनकी उत्पादकता में कहीं इनकी डेफिनेटली कमी आती है।
जी।
और कई जैसे सिरसा में, फतेहाबाद में, हिसार में, कई जिलों में जो डीएपी की जो किल्लत बनी हुई है वो किसानों मैंने बार बार उन्होंने अपने विभिन्न माध्यमों से सरकार तक अपनी बात भी पहुंचाई है और उनकी बात जो विपक्षी विधायकों ने इसमें विधानसभा में उठाई है वो निश्चित रूप से उसमें सरकार कहीं न कहीं बसती नजर आई है। हालाँकि मुख्यमंत्री ने जब विपक्षी विधायकों ने जब उनको डीएपी की का मुद्दा उठाया तो कृषि मंत्री से कहीं न कहीं जवाब नहीं दे पाए और मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी को उसके जवाब के लिए आगे आना पड़ा, उन्होंने मोर्चा संभाला और इस, इस तरह से जो डीएपी से संबंधित जो समस्या थी लोगों की, जो किसानों की, वो कहीं न कहीं विधायक उठाए, विधायकों ने उठाई और सरकार ने एक एक आश्वासन दिया कि डीएपी की किसी तरह की कमी नहीं रहने दी जाएगी। हालाँकि मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि सरकार किसी तरह की अब भी अब भी डीएपी की कमी नहीं है। सरकार द्वारा हर मंगलवार को इसकी एक मॉनिटरिंग की जाती है कि पूरे हर डिस्ट्रिक्ट में डीएपी पहुँचे। और इसके साथ साथ जो डेंगू के मामलों मामलों में सरकार डेंगू के मामलों में कहीं ना कहीं गिरती नजर आई और जो अर्जुन चौटाला हैं आईएनएलडी के विधायक, उन्होंने मामला उठाया था कि सरकार के पास डेंगू से हुई मौतों का आंकड़ा नहीं है।
जो स्वास्थ्य मंत्री हैं आरती राव, उन्होंने जवाब दिया कि अभी तक डेंगू से तीन मौतें हुई हैं, लेकिन कहीं विधायकों ने ये जो विपक्षी विधायक थे उन्होंने ये बात मानने स्वीकार नहीं की, मानने से इनकार कर दिया।
ये आंकड़ा मानने से इनकार कर दिया।
और विधायकों ने ये भी कहा कि सरकार के पास एग्जैक्ट आंकड़े नहीं हैं और वो आंकड़े लेकर आए सरकार और डेंगू बचाव के लिए कार्य करे। इस मामले में भी जो मुख्यमंत्री आगे आए और मुख्यमंत्री जी ने ये कहा कि जो फॉगिंग का है वो और ज़्यादा उस पर प्रभावी कदम उठाए जाएंगे और मच्छरों से कहीं ना कहीं निजात दिला पाएगी सरकार। इस प्रकार के बयान जो मुख्यमंत्री ने कहा, तब जाकर थोड़ा बहुत जो विपक्षी विधायक थे वो कहीं शांत हुए। और इस तरह से कई जो मुद्दे थे जो किसानों से जुड़े हुए थे, युवाओं से जुड़े हुए थे, सरकार के सामने जो विधायक विपक्षी विधायक है उन्होंने उठाए। यहाँ तक कि डेवलपमेंट का मुद्दा जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र सिंह हुड्डा, उन्होंने उठाया कि हमने उन्होंने एक, एक जो अपने जो कार्यकाल में दस साल में हुए जो कार्य उन्होंने किए हैं उनकी सरकार ने, वो कार्य रखे और पिछले दस साल के जो भाजपा सरकार के कार्य रखे। उन्होंने ये भी कहा कि हमारे सामने सरकार कहीं नहीं टिकती, तो हमने जो कार्य किए हैं वो सरकार भाजपा ने इस इतने कार्य कतई नहीं किए।
जी।
और अपनी बात सरकार की बात अपनी सरकार की बात रखने की उन्होंने भी कोशिश की। उधर भारतीय जनता पार्टी के जो मंत्री थे, मुख्यमंत्री थे, उन्होंने कहीं न कहीं अपनी सरकार की भी बात की, लेकिन भूपेंद्र सिंह हुड्डा तो के शासनकाल में जो कार्य किए गए उनके सामने मुझे लगता है जो विपक्ष विधायक विधायक थे, जो कांग्रेस पार्टी के विधायक थे, वो कहीं न कहीं भारी पड़े।
जी।
बाद में मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने उनका जवाब भी दिया। हालांकि जब भी समस्याएं उन्होंने अपने चर्चा में उठाई विपक्षी जो विधायकों ने, तो बीच बीच में बड़ी टोका टोकी हुई। एक बार तो विधायकों, कांग्रेस के विधायकों ने वॉकआउट भी करना पड़ा। तो इस तरह के कई समस्याओं से सरकार अभी जूझी है और चुनौतियां सरकार के सामने आने वाले समय में किस प्रकार से वो विधायकों का जवाब दे पाएंगी, जनता की समस्याओं को किस प्रकार से दूर कर पाती हैं, तो आने वाला समय और भी ज़्यादा सरकार के लिए कहीं ना कहीं एक कठिनाई पैदा करने वाला होगा।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल।
क्योंकि पिछले दस साल का हिसाब भी जो विपक्ष के विधायक हैं वो भी मांग रहे हैं।
देखिए, दस साल के शासनकाल के बाद कहने को सरकार के पास कुछ नहीं होता, करने को होता है। और कहीं ना कहीं अगर बात करें, जैसे आपने कहा कि जब कोई सरकार बदलती है तो दो साल तक सरकार यही कहती रहती है कि हम पिछली सरकार के गड्ढों को भर रहे हैं, लेकिन ये तो पिछले दस साल से सरकार चल रही है, तो आगे इनके लिए कहीं ना कहीं जो मुश्किलें हैं वो बढ़ सकती हैं अगर ये काम नहीं करेंगे।
इस तरह की बात कहने का उनके पास कोई समय नहीं होगा, ना ही इनको मौका दिया जाएगा।
जी।
इन्होंने तो सिर्फ और सिर्फ काम करके दिखाना है और लोगों के बीच में जाकर जो लोगों से जुड़ी हुई समस्याएं, उन समस्याओं को दूर करना है, तभी लोग एक्सेप्ट कर पाएंगे कि निश्चित रूप से सरकार बेहतर काम कर रही है, प्रदेश के लिए बेहतरीन साबित ये होगी सरकार।
जी सो दोस्तों, अगर बात करें भारतीय जनता पार्टी की तो पिछले 10 साल से हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। अगर अपनी ही पार्टी का कोई नेता इन पर सवाल खड़ा करता है तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को इस पर चिंतन करना होगा कि पिछले 10 साल का उनका कार्यकाल कैसा रहा है। अगर उस कार्यकाल में कुछ कमियां, कुछ खामियां या कुछ ऐसी चीजें रह गई हैं जिससे अपनी ही पार्टी के जो नेता हैं उन पर सवाल उठा रहे हैं, उन पर चिंतन करके उनको ठीक किया जाना चाहिए। मेरा साहब, आप हमारे स्टूडियो आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद, नमस्कार।